Two trains each of length 150 metre are moving in opposite direction. तो दो ट्रेन है अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रही हैं, दोनों की लेंथ है 150 मीटर, एक की स्पीड है 36 के एम पी एच, दूसरे की स्पीड है 72 के एम पी एच। सॉरी, क्वेश्चन कह रहा है time taken by them to just cross each other completely. तो दोनों को एक दूसरे को, दोनों यहाँ पे हैं, एक दूसरे में क्रॉस करने में दोनों को कितना टाइम लगता है ये अपन को पता लगाना है। ऐसा अपन ने क्वेश्चन पहले भी किया है, ठीक है ना। आई थिंक क्वेश्चन नंबर था वो सेवेंथ, ऐसा ही कुछ क्वेश्चन है। जब भी दो ऑब्जेक्ट्स मूव कर रहे होते हैं बेटा, कैसे करते हैं क्वेश्चन को रिलेटिव वेलोसिटी के कंसेप्ट से। तो using concept of relative velocity मैं आपको समझा देता हूँ कैसे करना है वापस से। तो हम क्या करते हैं, एक ट्रेन को रेस्ट पे मान लेते हैं। तो हम मानते हैं कि ट्रेन बी जो है रेस्ट पे है। अगर मैं एक ट्रेन को रेस्ट पे मानता हूँ तो दूसरी की जो वेलोसिटी, जो एक्सेलरेशन होगा वो रिलेटिव लेना पड़ेगा, ठीक है। तो अब मैंने क्योंकि बी को किस पे माना है, रेस्ट पे माना है, तो velocity of A with respect to B, है ना, ए की वेलोसिटी बी के रेस्पेक्ट में, क्योंकि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही हैं। अगर तो सिर्फ ए चल रही होती, सिर्फ ए वाली ट्रेन चल रही होती 36 है, तो बी वाली ट्रेन क्या देखती कि ए वाली ट्रेन बी के पास 36 से आ रही है किलोमीटर पर आवर से। लेकिन क्योंकि दोनों ट्रेन ट्रेवल कर रही हैं तो अब बी वाला क्या देख रहा होगा कि ए वाला उसके पास 36 प्लस 72 यानी कि 108 किलोमीटर पर आवर से आ रही है। जब हम इस कॉन्सेप्ट से स्टडी करते हैं तो हम इसको रेस्ट पे मान लेते हैं। हमने इसको रेस्ट पे माना तो ये वाली ट्रेन इसके पास कितनी स्पीड से आ रही है, रिलेटिव स्पीड से 108 किलोमीटर पर आवर से आ रही है, ठीक है। अब सिचुएशन कुछ ऐसी है जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर रखी है। तो ये बी वाली ट्रेन है, तो ए वाली ट्रेन जस्ट इस ए वाली ट्रेन का जो फ्रंट एंड है, फ्रंट, अ, जो एंड है इसका, वो यहाँ पे है बी के जस्ट ऊपर ऐसे। अब क्रॉस करना है, क्रॉस, क्रॉसिंग का मतलब इसको तो मैंने ऑलरेडी रेस्ट पे मान लिया, अब ए वाली ट्रेन उठ के यहाँ पे आएगी, ठीक है ना। तो कितना ट्रेवल करना पड़ेगा, यहाँ से यहाँ से यहाँ आएगी ए वाली ट्रेन, तो इसको इतना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा, इतना मतलब उसकी खुद की लेंथ के बराबर, यानी कि 150 मीटर चलेगी तो ये वाली ट्रेन इधर आएगी। अभी क्रॉसिंग नहीं हुई, अब तो वो उसके साथ में खड़ी है ऐसे, अब और आगे निकलना है उसको। तो जब ये पूरी की पूरी ट्रेन यहाँ पे पहुँच जाएगी, इसका बैक एंड इसके बैक एंड पे आ जाएगा, है ना, तब इसने 150 मीटर और चला, तो ए वाली ट्रेन ने 150 मीटर और चला, तो टोटल कितना चली ए वाली ट्रेन, वो तो उसको तो अपने रेस्ट पे माना हुआ है, तो टोटल ए वाली ट्रेन अपनी चलेगी 300 मीटर, मीटर्स में है ना हमारे पास, हाँ मीटर्स में, मीटर मीटर है। तो टोटल जो चली ए वाली ट्रेन वो चली 300 मीटर। अपन को टाइम निकालना है, टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, एक्सेलरेशन का दूर दूर तक कोई, अ, नाम नहीं है यहाँ पे, तो, अ, यूनिफॉर्म मोशन है, तो अपन ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, time equals to distance upon speed. तो डिस्टेंस अपना हो गया 300 मीटर, स्पीड कितनी हो जाएगी 108 है, रिलेटिव स्पीड लेनी है, तो 108 इंटू फाइव बाई एटीन, क्योंकि के एम पी एच में है, मीटर पर सेकेंड में करना है, सॉल्व करके अपना 10 सेकेंड्स आंसर।